Hello everyone, welcome to JK Study Hotspot. Dear friends, today it is our third lecture. तो आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज के बारे में, जम्मू एंड कश्मीर की इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज। हमने इससे पहले दो पार्ट डिस्कस किए हैं, तो अब कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज बच गई हैं जो हमारे कुछ इंपॉर्टेंट और फेमस जो हमारे सेंट्स थे, सेजेस थे, हमारे कुछ ऋषि मुनि थे जो हमारे स्टेट के, हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे इस पार्ट में। तो ये जो पार्ट है ये काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो इसमें से कुछ क्वेश्चन आने की संभावना है। काफी इंपॉर्टेंट पर्सन्स वो डिस्कस किए गए हैं इस पार्ट में। तो गाइस, अगर अभी तक आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके वो भी देख लीजिएगा। तो जो बाकी क्लासेस हैं आपके अकाउंट्स एंड बुक कीपिंग की हो चाहे कंप्यूटर की हो, वो भी साथ साथ चल रही हैं। अकाउंट्स की खत्म हो गई है तो आप प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाके वो क्लासेस भी आप देख सकते हैं। तो गाइस, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी कोई नई वीडियो आएगी अकाउंट असिस्टेंट की तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा वीडियो को। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन को। तो जो हमारे फर्स्ट हैं इंपॉर्टेंट सेंट वो हैं अभिनवा गुप्ता। तो पढ़ते हैं कौन है अभिनवा गुप्ता। तो Abhinava Gupta was one of the most outstanding acharyas of the Shaiva philosophy. तो शैवा फिलोसफी के ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट आउटस्टैंडिंग आचार्य हैं। We learn from references about him in, हमने इनके बारे में कहां से पढ़ा? तंत्रलोका एंड प्रत्रिमशिका, तंत्रलोका एंड प्रत्रिमशिका विवरणा। तो इनसे हमने इनके बारे में जाना। That he lived in Kashmir, उनसे हमें पता चला कि ये कहाँ रहते थे, ये रहते थे कश्मीर में। Abhinava Gupta about the end of the tenth and the beginning of the eleventh century. तो ये टेंथ सेंचुरी के एंड और इलेवेंथ सेंचुरी के बिगिनिंग में ही इनका टाइम था। तो हमें इनके बारे में पता चला तंत्रलोका और प्रत्रिमिक्षा विवरणा से। The earliest ancestors of Abhinava Gupta was a famous Brahmin. तो इनके अर्लियर जो एंसेस्टर्स थे वो कौन थे? ब्राह्मण थे। अत्रि गुप्ता हु लिव्ड इन, कहां रहते थे वो? उत्तर वेदी में। तो उत्तर वेदी कहाँ है? The ancient name of tract of land lying between the Ganga and the Yamuna. तो उत्तरवेदी कहाँ है? ये एंशियंट नेम है जो लैंड है जो गंगा और यमुना के बीच में आती है। Atri Gupta a great Shaiva teacher. तो अत्रि गुप्ता कौन थे?
जो इनके फादर थे वो एक क्या थे, शैवा टीचर थे। Was invited by king Lalitaditya. तो उनको किसने इनवाइट किया था? किंग ललित आदित्य, जो कौन थे उस टाइम के रूलर थे कश्मीर के, कब के 700 टू 736 एडी के टाइम में। तो ललित आदित्य कश्मीर के रूलर थे 700 टू 736 एडी में। तो उन्होंने इनको इनवाइट किया अत्रि गुप्ता को। A spacious house was soon built by the order of the king on the banks of Jhelum. तो किंग के ऑर्डर पे झेलम के बैंक में, तो बैंक ऑफ झेलम के किनारे एक इनके लिए घर बनाया गया। For Atri Gupta and a big jagir was granted to him for the maintenance. तो अत्रि गुप्ता के लिए को क्या दिया गया, एक बड़ी जागीर दी गई for granted him for his maintenance. तो इसकी मेंटेनेंस के लिए उनको बड़ी जागीर भी दी गई। बहुत सी जनरेशंस इनके बाद one of his descendants name Varaha Gupta. तो इनके बहुत सी जनरेशन के बाद एक डिसेंट थे, उनका नाम था Varaha Gupta. Became a great scholar of Shaiva philosophy. तो शैवा फिलोसफी के वो एक ग्रेट स्कॉलर बन गए। तो इनके जो डिसेंडेंट थे, हिज सन, उनके सन जो थे नरसिम्हा गुप्ता। उनके सन कौन थे? नरसिम्हा गुप्ता। उनका दूसरा नाम क्या था? चुखाला। तो उनका दूसरा नाम था Chukala. Father of Abhinav Gupta was also a great Shaiva teacher. तो जो उनके सन थे नरसिम्हा गुप्ता, जिनका नाम था क्या था? चुकाला, वो थे फादर अभिनव गुप्ता के, वो एक ग्रेट शैवा टीचर थे। तो ये पढ़ा हमने किनके बारे में? अभिनव गुप्ता के बारे में। ये कहाँ के थे? ये कश्मीर के थे। और इनके जो अर्लीस्ट एंसेस्टर थे वो ब्राह्मण थे अत्रि गुप्ता, जो कहाँ रहते थे? उत्तर वेदी में, जो एरिया है, लैंड है गंगा और यमुना के बीच में। तो ये हमने पढ़ा अभिनव गुप्ता के बारे में। तो ये इमेज है, तो ये एक पेंटिंग है उनकी अभिनव गुप्ता की। तो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे हैं लालेश्वरी और लाल दीद। तो आपने इनके बारे में जरूर पढ़ा होगा, जिन्होंने जे एंड के की हिस्ट्री के बारे में पढ़ा है पहले किसी एग्जाम के लिए, तो उन्हें लाल दीद के बारे में जरूर पढ़ा होगा। ये है उनका इमेज, तो स्केच है उनका। तो कौन थे ये? Kashmir has produced many saints, poets and mystics, among them Lal Ded is very prominent. तो ये बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं कश्मीर की हिस्ट्री में, बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है।
in the history of Kashmir. In Kashmir some people consider her poet. तो कुछ लोग इनको कहते थे कि ये पोइट हैं, कुछ लोग कहते थे कि ये होली वुमेन है, और कुछ कहते थे ये सूफी योगी और अ डेवोटी ऑफ शिवा है। तो ये पोइट हैं, होली वुमेन हैं, सूफी सेंट हैं, योगी हैं, या और कहीं कहते थे कि ये शिवजी की डेवोटी हैं, उनकी भक्त हैं। Some even consider her an avatar. तो कुछ इनको कहते थे कि ये अवतार भी हैं, किसी भगवान का ये अवतार हैं। But every Kashmiri consider her a wise woman. लेकिन हर एक कश्मीरी इनको एक वाइस वुमेन मानता था। Every Kashmiri has some saying of Lal on his tips of his tongue. The Kashmiri language is full of her saying. तो जो कश्मीरी लैंग्वेज है वो भरी हुई है इनकी टीचिंग से, इन्होंने जो जो चीजें कही हैं उसे भरी पड़ी है Kashmiri language. Kashmiri Hindus and Muslims affectionately call her Mother Lala. तो कश्मीरी हिंदू हो चाहे मुस्लिम्स हो, इनको क्या कहते हैं? मदर लाला और ग्रैनी लाला। तो इनको मदर लाला और ग्रैनी लाला के नाम से भी बुलाया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट आ गया, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि who of the following is also known as Mother Lala या फिर ग्रैनी लाला। तो किनको बोलते हैं? लालेश्वरी और लाल दीद। तो आपको ये भी पता होना चाहिए लाल दीद का नाम क्या है, लालेश्वरी। तो ये भी पूछ सकते हैं। शी इज आल्सो कॉल्ड, और उनको और क्या कहा जाता है? लाल्य जोगेश्वरी। उनको और क्या कहते हैं? लाल्यो जोगेश्वरी। तो लाल्य जोगेश्वरी के नाम से भी उनको जाना जाता है। Some people call her Lala. तो कुछ लोग उनको लाला भी कहते हैं, एंड लाला क्या, द मिस्टिक। तो कुछ लोग उनको मदर लाला कहते हैं, कुछ ग्रैनी लाला कहते हैं, कुछ लाल लाले जोगेश्वरी कहते हैं, और कुछ लोग उनको लाला भी कहते हैं। तो ये थी लालेश्वरी या फिर इनका नाम है लाल दीद। तो ये इंपॉर्टेंट है, इनसे एक क्वेश्चन आ सकता है। तो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारे नंद ऋषि। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है नंद ऋषि, तो इनके बारे में भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो नंद ऋषि कौन है देख लेते हैं। द नंद ऋषि जियारत एट चारी शरीफ बडगाम। तो ये नंद ऋषि की जियारत है, कहाँ है ये? चारी शरीफ, जो कहाँ है? बडगाम में, डिस्ट्रिक्ट बडगाम डिस्ट्रिक्ट कहाँ का? कश्मीर में है। तो नंद ऋषि की जियारत कहाँ है? कश्मीर में, in Budgam district. Is his self choice place of final response for eternal rest after his soul left his body to reside and flew in space. तो जो नंद ऋषि हैं इनकी अपनी मर्जी थी कि इनकी जो जियारत है जहां पे बने, इनको इनकी सेल्फ चॉइस थी कि फाइनल इनकी जो क्रिमेशन हो, फाइनल इनको जो बॉडी को यहीं पे दफनाया जाए। तो ये कहाँ है जियारत नंद ऋषि की? तो ये है बडगाम में, चारे शरीफ में। To find this place of honour like Lal Ded as models of global humanism. तो लाल दीद की तरह ही ये कश्मीर में बहुत चर्चित थे और इनको कश्मीरी जो थे इनको बहुत मानते थे नंद ऋषि को, जैसे कि लाल दीद को मानते थे। True to the core they are practical messengers for equality of human race among with life in the biosphere. तो ये क्या थे? ये एक मैसेंजर की तरह थे, जो मैसेंजर कौन हो गया? जो गॉड से मिलाए हमें, तो जो हमारा संपर्क भगवान से करवाए, जो हमें गॉड के बारे में बताए, वो आ गया मैसेंजर। तो ये एज अ प्रैक्टिकल मैसेंजर्स थे जो कि पीपल को गॉड से मिलाते थे, मतलब उनको स्पिरिचुअली उनको जो अपने आइडियाज देते थे और वो जो थे काफी मतलब कश्मीर में उनको बहुत माना जाता था। Hence the Ziyarat has duly become one of the most frequently place of pilgrimage in Kashmir for all sections of people irrespective of caste, creed और रिलीजन। तो जो उनकी जियारत है चारे शरीफ में, तो ये हर एक रिलीजन, चाहे कोई भी कास्ट हो, कोई भी रिलीजन हो, हर एक रिलीजन के आदमी इनको मानते थे और इनकी जो जगह है, जियारत है, वहां पे सभी फ्रीक्वेंटली विजिट करते हैं, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, कोई भी हो, वो नंद ऋषि की जो जियारत है वहां पे विजिट करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट थे नंद ऋषि, तो उनके बारे में देख लिया। अब चलते हैं आगे, नेक्स्ट हमारे कौन है? तो नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे ऋषि पीर पंडित। तो कौन है Rishi Pir Pandit? Rishi Pir Pandit is one of the greatest saints of Kashmir of the seventeenth century. तो ये कब के सेंट थे? सेवनटीन्थ सेंचुरी के। Rishi Pir was born to Pandit Govind जो खासू ऑफ बतियार अली कदल श्रीनगर। तो ये कहाँ बॉर्न हुए? टू पंडित गोविंद जो खासू, पंडित जो गोविंद जो खासू इनके फादर थे, ऑफ बतियार अली अली कदल श्रीनगर के थे। तो ही लिव्ड 1637 में बर्थ हुआ, 1697 में उनकी डेथ होगी during the rule of Mughals. तो ये मुगल्स के टाइम के थे ऋषि पीर पंडित। तो he was a Karma Yogin type of saint, ये कर्मयोगी टाइप सेंट थे who helped people both in spiritual and temporal pursuits and he became famous as, उनको और क्या कहा जाने लगा, फेमस हो गए पीर पंडित पातशाह हरदू जहां मुश्किल आसान। तो इनको क्या कहने कहा जाने लगा, पीर पंडित पातशाह हरदू जहां मुश्किल आसान। तो जो ये किसको कहा जाने लगा, ऋषि पीर पंडित को। तो ये भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है।
इसके बाद है emperor of two worlds and answer to difficulties of all kinds. तो इसका मीनिंग क्या है कि ये एम्परर हैं दो दुनिया के, दोनों दुनिया के, and answer to difficulty of all kinds. तो हर तरह की जो मुश्किल है उसका आंसर है। जब ऋषि पीर पंडित सेवन इयर्स के थे, उनकी शादी हो गई थी और उनके फादर की डेथ हो गई थी। By the time he attain the age of twelve year, जब वो ट्वेल्व ईयर्स के हो गए, he became indifferent to worldly affairs and devoted his entire time to sadhana in temple. तो बारह साल की उम्र से ये टेम्पल में साधना करने लगे, सेंट्स को विजिट करने लगे और सर्च करने लगे गुरु को। With the predominant idea his mind he started circumambulation of Shri Sharika Bhagwat shrine. तो ये श्री शरीका भगवत श्राइन में जाने लगे, situated on a hillock in the city of Srinagar. तो ये कहाँ है? श्री शरीका भगवती श्राइन। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि श्री शरीका भगवती श्राइन कहाँ है, तो वो कहाँ है? श्रीनगर सिटी में। ये वहां पे रात में जाने लगे फॉर फोर्टी डेज। तो चालीस दिन ये क्रॉल करके वेज में अपने नीज पे क्रॉल करके ये उस श्राइन पे जाने लगे। और ये डिस्टेंस कितना था? अबाउट थ्री माइल। तो थ्री माइल का डिस्टेंस था, ट्रैवल करके ये वहां जाने लगे। ऑन the fortieth day, जब चालीसवां दिन था, ही वाज इन देवी ज्ञान, वो देवी ज्ञान में थे, and open space below the hill. तो हिल के नीचे जो ओपन स्पेस थी वहां पे थे ये। जो गॉडेस शरीका भगवती थी उन्होंने इनको दर्शन दे दिए। तो इन्होंने जो श्री शरीका भगवती श्राइन थी वहां पे इन्होंने लगातार विजिट की, क्रॉल करके नीज में फोर्टी डेज चलते रहे। फोर्टी में दिन, चालीसवें दिन इनको जो गॉडेस थी शरीका भगवती, उन्होंने इनको दर्शन दे दिए। तो ये थे ऋषि पंडित के बारे में। इसके बाद कुछ और है। आफ्टर दिस पीरियड, इस पीरियड के बाद ही became famous as Pir Pandit Badshah. तो इस पीरियड के बाद वो फेमस हो गए एज, इनको क्या कह, कहा जाने लगा, Pir Pandit Badshah. As he helped many people, इन्होंने बहुत से लोगों को उनकी जो प्रॉब्लम थी उसमें हेल्प करनी शुरू कर दी और लोगों की ये हेल्प करने लगे। ये जो न्यूज थी ये उस टाइम के जो रूलर थे औरंगजेब, उस उन तक पहुंच गई और उनको ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आया कि उनको किंग कहा जाने लगा, उनको राजा कहा जाने लगा, किंग बादशाह। और उन्होंने अपने मैसेंजर को श्रीनगर में भेज दिया कि जाओ और अरेस्ट कर दो पीर पंडित बादशाह को, तो और उनको दिल्ली ले आओ। और जब मैसेंजर मिले पीर साहिब से तो उन्होंने उनके खाने का इंतजाम किया और उनको कहा कि वो उनके साथ कल सुबह किंग के साथ जो राजा थे औरंगजेब उनसे मिलने के लिए चलेंगे। तो जब वो दिल्ली पहुंचे और उनकी जो मिरेकुलस पावर थी, जब वो दिल्ली चले गए और जब औरंगजेब ने उनको देखा और उनको पता चला कि ये तो काफी स्पिरिचुअल पर्सन है और उनकी स्पिरिचुअल पावर के बारे में जब पता चला और जो औरंगजेब थे उन्होंने लिखा, जो गवर्नर थे कश्मीर के कौन उस टाइम, सैफ खान, तो सैफ खान को कहा कि कैंसिल कर दो इनकी अरेस्ट को, तो मतलब इनको अरेस्ट नहीं करना और इनको जागीर दे दो in the name, his name in Devsar village. तो जो औरंगजेब वो खुश हो गए उनसे और औरंगजेब ने कहा कि इनको अरेस्ट नहीं करना है और इनको आप एक जागीर दे दो in his name in Devsar village में। तो ये थे पीर पंडित बादशाह, तो काफी इंपॉर्टेंट है ये भी। तो इसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारे कौन है, नेक्स्ट है जीवन शाह। तो जीवन शाह कौन है देख लेते हैं, ये पिक्चर में आप देख रहे हैं, ये है सेंट जीवन शाह। तो ये सेंट थे एटीन सेंचुरी में, इनका बर्थ हुआ था मोतीहार मोहल्ला रैनवारी श्रीनगर में। तो ये हाईली इवॉल्व सेंट थे विथ ट्रीमेंडस स्पिरिचुअल पावर्स थी। His miracles are legion. तो इनकी, इनमें बहुत सी स्पिरिचुअल पावर्स थी और बहुत से मिरेकल्स भी करते थे ये। इनके जो फादर थे राजकक Pandit was a man of means. तो राजकक जो थे उनकी जो वाइफ थी वो जाया करती थी कहाँ, खीर भवानी श्राइन। तो आपने नाम सुना होगा खीर भवानी टेम्पल। तो खीर भवानी श्राइन में जाया करती थी जो तुलामुला में है। तो तुलामुला कहाँ है, ये श्रीनगर में है, वहां पे ये जाया करती थी। तो वंस एवरी मंथ, तो हर मंथ ये कश्मीर में जो हम तुलामुला है तो कश्मीर में ये वहां पे ये जाया करती थी खीर भवानी श्राइन में हर मंथ। तो हर मंथ ये एक बार वहां जाया करती थी और प्रे करती थी गॉडेस श्री, तो गॉडेस कौन थी, श्री राजना भगवती। तो राजना भगवती से चाइल्ड के लिए ये प्रे किया करती थी इनकी मदर। तो श्राइन कौन सी थी, खीर भवानी श्राइन। तो the divine mother also told her she would get two sons. तो जो गॉडेस थी उन्होंने क्या कहा कि इनको दो पुत्र होंगे। जो फर्स्ट चाइल्ड होगा was given the name of Hariram और जो सेकंड चाइल्ड था उनका नाम क्या दिया गया, जीवन शाह। और इन्होंने अपनी अर्ली एजुकेशन लोकल स्कूल में की। He was well versed in Persian में वो बहुत बढ़िया थे और पर्शियन उस टाइम की क्या थी, कोर्ट लैंग्वेज थी उस पीरियड की। तो ये थे जीवन शाह, जो कहाँ जन्म हुआ इनका, मोतिहारी मोहल्ला रैन बाड़ी में। और मेन जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, खीर भवानी श्राइन, जो इनकी मदर वहां जाया करती थी। खीर भवानी श्राइन कहाँ है, तुलामुला में। तो ये ऑब्जेक्टिव इससे बन सकता है खीर भवानी श्राइन का। तो उसके बाद खीर भवानी श्राइन में जो गॉडेस है वो कौन है, श्री रजना भगवती। तो ये आप याद रखिएगा, ये भी पूछ सकते हैं एग्जाम में।
इसके बाद नेक्स्ट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पंडित जिंदा कोल। तो बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं पंडित जिंदा कोल। तो ये है पंडित जिंदा कोल। तो देखते हैं कौन है ये, well known poet of Kashmir. तो कश्मीर के ये बहुत बड़े पोइट हैं और कश्मीर में ही students and friends use to call him master ji. तो इनके जो स्टूडेंट्स हैं और जो इनके फ्रेंड्स हैं इनको क्या कहते थे, मास्टर जी। और he came to be called master ji because he use to teach many Kashmiris both in school as well as in home. तो इनको मास्टर जी क्यों कहा जाता था, ये जो कश्मीरीज थे वहां के कश्मीर के थे, तो उनको वो स्कूल में भी पढ़ाया करते थे और अपने घर में भी उनको पढ़ाया करते थे। इनकी डेथ हुई थी जम्मू में इन द विंटर ऑफ 1965 में इनकी डेथ हो गई थी। शुरू में जो मास्टर जी थे वो कश्मीर में कश्मीरी में नहीं लिखते थे, वो लिखते थे पर्शियन, हिंदी और उर्दू में। तो शुरू में जो पर्शियन, हिंदी और उर्दू में लिखते थे, फिर उन्होंने बाद में क्या कर दिया, कश्मीरी में लिखना शुरू कर दिया। तो मास्टर जी की जो पोइट्री थी वो पब्लिश की गई in all these four languages. तो इन्हीं चारों लैंग्वेजेस में उनकी पोइट्री को पब्लिश किया गया। However he made his name by writing in Kashmiri. तो इनका नाम मेनली कैसे बना, कश्मीरी में लिखने से। इनकी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है उसका नाम आप याद रखिएगा, ये पूछ सकते हैं कि समरन किसकी इंपॉर्टेंट बुक है। तो समरन जो बुक है कश्मीरी में वो है इनकी पंडित जिंदा कोल की। तो पंडित जिंदा कोल की इंपॉर्टेंट बुक कौन सी है, समरन। ये पब्लिश हुई थी देवनागरी में, तो देवनागरी में इसको लिखा गया था। लेटर गवर्नमेंट ने इसको प्रिंट किया था ये किसमें, पर्शियो अरेबिक स्क्रिप्ट में। तो ये थी देवनागरी में और गवर्नमेंट ने इसको प्रिंट किया था पर्शियन पर्शियो अरेबिक स्क्रिप्ट में। तो कौन सी बुक थी, समरन, जो कि कश्मीरी में इन्होंने लिखी थी। Sahitya Akademi award of India, उन्होंने पंडित जिंदा कोल को अवार्ड दिया था कितना, फाइव थाउजेंड रुपीज का इस बुक के लिए। कौन सी बुक, समरन बुक के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड ने इनको फाइव थाउजेंड रुपीज का उस टाइम अवार्ड दिया था। और मास्टर जी को जो अवार्ड कब मिला था, 1956 में। तो ये थे पंडित जिंदा कोल। तो ये कश्मीर के पोइट थे, इनको मास्टर जी भी कहा जाता था। और ये स्टार्टिंग में इन्होंने कश्मीरी में लिखना नहीं शुरू किया था, ये पर्शियन, हिंदी और उर्दू में लिखते थे। उसके बाद इन्होंने कश्मीर में भी लिखना शुरू किया और इनकी जो इंपॉर्टेंट बुक है उसका नाम है समरन। और इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला था जिसमें फाइव थाउजेंड रुपीज इनको मिले थे। बुक कौन सी, समरन बुक के लिए। ये भी पूछ सकते हैं कि पंडित जिंदा कोल को कौन सी बुक के लिए साहित्य अकेडमी ने फाइव थाउजेंड रुपीज दिए थे, तो कौन सी बुक के लिए दिए थे, समरन बुक के लिए।
इसके बाद नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है जम्मू एंड कश्मीर हिस्ट्री के, वो है कल्हाना। कल्हाना या इनको कहा जाता है, स्पेल किया जाता है कलहन और कल्हाना, तो ये इनको प्रोनाउंसिएट ऐसे किया जाता है। तो ये आगे कल्हाना पंडित, इनकी ये बुक थी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बुक है इनकी, वो है क्या नाम है, राजा तरंगनी। तो राजा तरंगनी इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है। तो जान लेते हैं कौन है कल्हाना पंडित। तो ये ट्वेल्थ सेंचुरी में थे, कश्मीरी थे, was the author of Raja Tarangini. Raja Tarangini का मीनिंग क्या है, रिवर ऑफ किंग्स। तो राज तरंगिणी का मतलब क्या है, रिवर ऑफ किंग्स। तो ये उस बुक के ऑथर थे। And account of the history of Kashmir, तो इन्होंने कश्मीर की हिस्ट्री लिखी थी इस बुक में, राजा तरंगिणी में। तो राजा तरंगिणी में इन्होंने लिखी थी कश्मीर की हिस्ट्री। इन्होंने जो अपना वर्क लिखा था वो लिखा था संस्कृत में between 1148 to 1149। All information regarding his life has to be deduced from his own writings. तो इनकी जो लाइफ के बारे में हिस्ट्री थी वो भी हमें इन्हीं की राइटिंग से ही पता चली। मेजर स्कॉलर थे जिनका नाम था मार्क ओरियल स्टेन, उन्होंने इनके बारे में लिखा था, इन्हीं की राइटिंग से डिड्यूस किया था इन्हीं के बारे में। रॉबिन डोंकिन ने आर्ग्यू किया था कि with the exception of Kalhanas there are no native Indian literary works with a developed sense of chronology और indeed much sense of place before the thirteen century. तो उन्होंने कहा था कि इंडियन हिस्ट्री में कोई और ऐसे ऑथर नहीं थे जिन्होंने कि इतनी क्रोनोलॉजी में और मतलब indeed much sense of places between before the thirteen century. तो किसी भी जो ऑथर थे उस टाइम के एक्सेप्ट कल्हाना, उन्होंने इतनी अच्छी तरह से कोई हिस्ट्री जो बुक है, कुछ भी राइटिंग है वो डेवलप नहीं की थी जैसे कि इन्होंने डेवलप की in the sense of chronology में, ये प्रॉपर इन्होंने हिस्ट्री मेंशन की थी। तो कल्हाना जो इनका जन्म हुआ था born in a Kashmiri Pandit family में बर्थ हुआ था ऑफ मिनिस्टर चानपका। तो मिनिस्टर चानपका के घर इनका बर्थ हुआ जो कि सर्व कर रहे थे अंडर किंग हर्षा। तो किंग हर्षा का टाइम कौन सा था, 1089 टू 1101 एडी। तो उस टाइम में इनका बर्थ हुआ था, मिनिस्टर थे इनके फादर चनपका। ऑफ द कौन सी डायनेस्टी थी, लोहारा डायनेस्टी। तो ये पूछ सकते हैं कल्हाना का बर्थ जब हुआ तब तब कौन सी डायनेस्टी थी, तब डायनेस्टी थी Lohara dynasty. It is possible that his birth place was Parihaspura. तो उनकी बर्थ प्लेस कौन सी थी, Parihaspura, and his birth would have been very early in the twelfth century. तो कहा जाता है कि इनका जो बर्थ है वो अर्ली हुआ था ट्वेल्थ सेंचुरी में, अर्ली ट्वेल्थ सेंचुरी में इनका बर्थ हुआ था।
तो इसके बाद है जो कल्हाना थे is regarded as the first Indian historian. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया के फर्स्ट हिस्टोरियन माना जाता था कल्हाना को। तो ये एमसीक्यूज में भी आ सकता है, which of the following is regarded as the first historian of India. तो कौन थे वो? कल्हाना। तो ये एमसीक्यू एग्जाम में आ सकता है कल्हाना से। तो कल्हाना बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहां से एक एमसीक्यू आ सकता है। या इनकी जो बुक है राजा तरंगिणी। तो इसके बाद देखते हैं, he was well versed in Sanskrit and depicted by his work. The introductory verses of each of eight books in his Raja Tarangini are prefaced with prayers to Shiva, a Hindu deity. तो जो इनकी इंट्रोडक्टरी वर्सेस थे इनकी हर एक एट बुक्स में जो राज तरंगिणी की थी, in his Raja Tarangini are prefaced with prayers, उन्होंने उन्होंने में जो प्रीफेस था तो स्टार्टिंग थी उसमें उन्होंने क्या दिया था, प्रेयर्स दी थी शिवा की, जो एक हिंदू डाइटी है, उनकी इन्होंने प्रेयर्स वहां पे लिखी थी। In common with many Hindus in Kashmir at that time. तो उस टाइम कश्मीर में हिंदूज काफी थे। He was also sympathetic to Buddhism and Buddhist tended to reciprocate his feeling towards Hindus. तो वो बुद्धिज्म को भी मानते थे, उनकी सिंपैथी बुद्धिज्म के साथ भी थी। Even in relative modern times, modern times में Buddha's birth has been a notable event for Kashmiri Brahmin. तो कश्मीरी ब्राह्मण्स के लिए बुद्धा का बर्थ एक बहुत बड़ा इवेंट था कश्मीरी ब्राह्मण्स के लिए। And well before Kalhana's time, तो कल्हानास के टाइम से पहले भी वो बुद्धा का बर्थ जो था कश्मीर हिस्ट्री के लिए एक इंपॉर्टेंट इवेंट था। Buddha had been accepted by Hindus as avatar of Vishnu. तो हिंदूज जो थे बुद्धा को क्या मानते थे कि वो अवतार हैं विष्णु के। तो ये था कल्हाना पंडित के बारे में, कल्हाना के बारे में। अब हम देखते हैं राज तरंगिणी जो इनकी बुक है उसके बारे में। ये आ गई कल्हाना की राज तरंगिणी, एम ए स्टेन ने इसको आगे कन्वर्ट किया है। तो देख लेते हैं क्या है Rajatarangini. Raja Tarangini provide the earliest source of Kashmir. Kashmir की हिस्ट्री का अर्लीस्ट सोर्स ये प्रोवाइड करती है that can be labelled as a historical text of his religion. तो although inaccurate in its chronology, ये अपनी क्रोनोलॉजी में इनएक्यूरेट है, लेकिन ये जो बुक है वो फिर भी हमें प्रोवाइड करती है एक valuable source of information about early Kashmir history. तो अर्ली कश्मीर के बारे में हमें एक वैल्यूएबल सोर्स प्रोवाइड करती है। कश्मीर और उसके जो नेबर्स थे in the north western part of Indian subcontinent, उसके बारे में ये एक हमें जो है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है। And has been widely referred by later historians and ethnographer. तो लेटर जो हिस्टोरियंस थे और एथनोग्राफर थे वो वाइडली रेफर करते थे राजा तरंगिणी को। तो अब Persian translation of Raja Tarangini was commissioned by Zainul Abidin. तो जैनुल अब्दीन ने पर्शियन जो ट्रांसलेशन की थी राजा तरंगनी के लिए। तो जैन उल अब्दीन कौन है? Who ruled Kashmir in fifteenth century. तो जिन्होंने कश्मीर को फिफ्टीन सेंचुरी में रूल किया था जैनुल अब्दीन, उन्होंने ट्रांसलेशन की थी राजा तरंगनी की। तो राजा तरंगनी को उर्दू में किसने ट्रांसलेट किया था? उर्दू में किया था पंडित ठाकर आचार्य चंद शाहपुरिया। तो पंडित ठाकर चंद आचार ठाकर आचार्य चंद शाहपुरिया ने इसको उर्दू में ट्रांसलेट किया था और इसको हिंदी में ट्रांसलेट किया था, वो किया था पंडित गोपी कृष्णन शास्त्री द्विवेदी। तो पंडित गोपी कृष्ण शास्त्री द्विवेदी ने इसको हिंदी में ट्रांसलेट किया था। तो आपको इंपॉर्टेंट क्या पढ़ना है राजा तरंगनी के बारे में कि इसको ट्रांसलेशन इसकी किसने की थी पर्शियन में, इसको हिंदी में किसने ट्रांसलेट किया और इसको उर्दू में ट्रांसलेट किसने किया। तो ये इंपॉर्टेंट सोर्स है सोर्स है कश्मीर की हिस्ट्री का। ये पूछ सकते हैं कौन सी बुक है, वो है राजा तरंगनी। तो ये इंपॉर्टेंट था कल्हाना के बारे में और राजा तरंगनी के बारे में। तो कल्हाना जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जम्मू एंड कश्मीर की हिस्ट्री का। तो आज के टॉपिक में कौन कौन थे? कल्हाना, लालदीद और नंद ऋषि और जिंदा कोल। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज हैं, तो आप इनके बारे में ज्यादा से ज्यादा पढ़िएगा और जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको अच्छे से कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स यही था आज की डिस्कशन में। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा क्या थे ये हमारे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी। तो अभी हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है important personalities of Jammu and Kashmir, वो हमारा कंप्लीट हो चुका है इसके तीन पार्ट से। तो अगर आपने बाकी दो पार्ट नहीं देखे आप वो भी जाके देख लीजिएगा। मैंने सभी जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज थी वो कवर कर दी हैं। तो जो जो इंपॉर्टेंट थी वो सब हो चुकी हैं, इसके बाहर अब कुछ कोई भी पर्सनैलिटी नहीं बची, तो तकरीबन सभी पर्सनैलिटीज हो चुकी हैं। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिएगा, और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि अकाउंट असिस्टेंट Jkssb की और जो वैकेंसीज आएंगी चाहे या Jkbank भी आएगा तो उनकी आपको क्लासेज यहाँ पे मिलेंगी। तो ये वीडियो शेयर भी कीजिएगा फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप Instagram, Facebook और Telegram पे जुड़ना चाहते हैं आप jk study hotspot search कर सकते हैं, यहाँ पे आपको डेली के करंट अफेयर्स भी मिलेंगे और आपको कोई भी लेटेस्ट जॉब अपडेट आएगी या कुछ भी होगा अपडेट वो मैं पोस्ट करता हूँ Instagram, Facebook और Telegram पे। तो guys thank you, have a nice day.